वेल्कम बैक मॉइन टेक सपोर्ट MS Excel के इस टेटेरियल में आज हम एज का एक कैलकुलेटर बनाना सीखेंगे जैसा कि आप डिस्पले पर देख पा रहे हैं इसमें हमने इस कैलकुलेटर में हमने डेट ओवर्थ रखा है डेट ओवर्थ में हम किसी का भी डेट ओवर्थ हम यहाँ पर लिखेंगे और उसके बाद में हम जो उसका एज है जिस एज को उनकी उम्र जानना चाहते हैं या एज जानना चाहते हैं उसको हम यहाँ इसमें एज ओन यानि किस डेट को हम उनका एज जानना चाहते हैं यहां पर रखेंगे, उस date को हम calculate करेंगे, year में, month में, और days में, कितने साल, कितने महीने, और कितने दिन की age हो चुकी है, इसके बाद में नीचे हमने यहां पर दे रखा है, age in word, यहीं कि उसी age को हम word में calculate करेंगे, ये सब कुछ automatic होगा एक बार formula लगाने के बाद में तो please video में end तक बने रहेगा चलिए देखते हैं age calculator कैसे create किया जाता है जो कि automatically age को calculate करेगा आपको सिर्फ यहाँ इन दोनो dates को ही डालना है किसी का भी जो date of worth है उसको यहाँ डालना है और जिस date को उनका age निकालना चाहते हैं उसको यहाँ डालना है उसके अलावा आपको कुछ भी नहीं करना automatic age आपकी create हो जाएगी चलिए start करते हैं सबसे पहले देखे का year है इसमें एक formula लगाएंगे तो यहाँ दिखे का type करेंगे equal to उसके बाद में लिखेंगे जालना चाहते है उस date को लेंगे उसके बाद में कॉमा लगाएंगे कॉमा लगाने के बाद देखे का double code लिखेंगे और य प्रेस करेंगे double code को बंद करके bracket को close कर देंगे इसके बाद में enter करेंगे तो यहाँ यह clear हो जाएगा कि एज जो है वो कितने साल की है इसके बाद कितने साल कितने महीने और कितने दिन है ये complete करने के लिए फिर दुबारा से formula लगाएंगे equal to date if फिर से bracket लगाएंगे और bracket लगाने के बाद फिर वही process अपना date of worth को select करेंगे coma लगाएंगे इसके बाद में यहाँ हम फिर जिस date को age निकालना चाहते हैं उसको select करेंगे फिर से coma लगाएंगे और double quote रखेंगे double quote के बाद में यहाँ देखिए का year लिखेंगे और month यानि के y और m हम type करेंगे और double quote से बंद कर देंगे y और m ही हमने क्यों type किया है क्योंकि हम चाहते हैं देखिए का 27 साल करेंगे तो इसलिए y और m रखेंगे यानि के complete year को excel hold करेंगे और complete जो uncomplete है उसको यहाँ पर month को show करेंगे जैसी enter करेंगे तो दिखेंगे 27 साल 8 महीने आगे कितने दिन होता है उसको हम देखेंगे इसी तरह से equal to dated if bracket start करेंगे और यहाँ पर भी जो date of worth है उसको select करेंगे coma लगाएंगे इसके बाद में फिर date को लेंगे फिर coma लगाएंगे double coat रखेंगे अब की बार में हम month को hold करेंगे और फिर day को लिखेंगे double coat से बंद करके एक bracket लगाएंगे और इसको enter कर देंगे इससे हमें पता लगता है कि जिस person की date of worth हमने यहाँ लिखी है इस date को उनकी age 27 साल 8 महीना 26 दिन है इसी date को words में निकालने के लिए हम क्या करेंगे चलिए देखते हैं words में निकालने के लिए एक call to press करेंगे call to press करने के बाद जो आपकी इसको double code लगाएंगे double code लगाने के बाद इस तरह से dash इसमें डाल देंगे और फिर dash डालने के बाद में इसको यहाँ पे लिखेंगे year years और double code से इसको बंद कर देंगे और देखे का यहाँ इसके end में एक कॉमा यहाँ पे लगा देंगे और इसको एक space भी दे देंगे इसके बाद में आगे आएंगे फिर आगे देखेगा इसके बाद में क्या करेंगे फिर end लेके आएंगे shift के साथ में save a number button प्रेस करेंगे इसके बाद में हम क्या करेंगे month को select करेंगे month को select करने के बाद में फिर हमें end लेके आना है और इसके बाद में कोमा लगाना है डबल कोड लगाना है डबल कोड के बाद में देखिए का फिर यहाँ पर months टाइप करेंगे months और months टाइप करने के बाद में फिर यहां पर दिखे गए कोमा लगाएंगे और इस पेस देखे डबल कोट से इसको बंद कर देएंगे इसके बाद में फिर एंड प्रेस करेंगे यह एंड प्रेस करेंगे और थर्ड नंबर पर यह डेस को ले लेंगे फिर यहां से देखे इसी तरह से end लेंगे और end लेने के बाद में फिर यहां पर double quote लगाएंगे double quote लगाने के बाद में फिर आगे चलेंगे और इसको लिखेंगे यहां पर days days और इसके बाद में कोमा लगाएंगे कोमा लगाने के बाद space देंगे double quote से इसको बंद कर देंगे और इस तरह से इसको 8 महीना 26 दिन इस तरह से हम age को निकाल सकते हैं तो I hope आपको समझ में आया होगा फिर से देखते हैं date of worth हमने ये रखा है अब यहाँ देखिएगा दोनों dates हैं हमारी हम इनको change कर सकते हैं और जैसे change करेंगे like हम इन दोनों dates को यहाँ पर remove कर देते हैं हटा देते हैं ये dates हमारे पास अभी कोई भी नहीं है अब देखिएगा इसमें आगर किसी का भी date of worth रखेंगे like किसी का date of worth है 406-2019 ये किसी का date of worth है और इसके बाद मैं current date लाने के लिए control के साथ में column बटन प्रेस करेंगे तो इस तरह से date automatic calculator जाएगी जिसका date of worth 6 April 2019 है और उसको आज अगर age निकालना चाहते हैं तो 4 साल 11 महीना 25 दिन यहाँ पर भी दिखा रहा है इस तरह से ये जो दोनो dates हैं आपकी इन dates को हम change करेंगे तो automatically नीचे हमें result मिल जाएगा अगर समझ आया तो प्लीज वीडियो को like and share कीजेगा और इस टाइप के और भी बहुत सारे एक्सल के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल माइन टेक सपोर्ट को subscribe कर लिजेगा thanks for watching this video have a nice day